में उसने किसकी बात करी? डायरेक्ट immovable property की। क्लॉज बी में उसने क्या बात करी? होटल अकोमोडेशन की, कि जब आप होटल में जाके रुकते हो। क्लॉज सी में उसने किसकी बात करी? अब आप अकोमोडेशन कर रहे हो, लेकिन क्यों? आपने immovable property को रेंट पे लिया, रेंट पे लिया, लेकिन क्यों रेंट पे लिया? क्योंकि आपको क्या करना है, ढंग से पढ़ो। देखो वहां पर मैं इसको एक बार सफाई कर देता हूं यहां पर क्लॉज सी की। क्लॉज सी की हम थोड़ी सी सफाई कर देते हैं और एक बार फिर से क्लॉज सी को रीड करते हैं, ताकि हम हम क्या कर सकें, ताकि हम ट्वेल्व सेवन में और ट्वेल्व सेवन बी में और ट्वेल्व थ्री सी में, मैं किस किस के बीच में कंपैरिजन कर रहा हूं? मैं यहां पर कंपैरिजन कर रहा हूं ट्वेल्व थ्री सी में एंड ट्वेल्व सेवन बी में। I hope मेरी बात समझ में आ रही है आपको। ट्वेल्व थ्री सी में और ट्वेल्व सेवन बी में, इन दोनों में अपन क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक है। आ जाओ, अब ट्वेल्व थ्री सी को वापस मेरे साथ में रीड करो, क्या लिखा है? लिखा है by way of accommodation in any immovable property for for organising any marriage, यानी अकोमोडेशन कर रहे हो ऑर्गेनाइजिंग के लिए, बिल्कुल सही, ऑर्गेनाइजिंग के लिए। अब ऑर्गेनाइज किसका, ऑर्गेनाइजिंग किसका? मैरिज, रिसेप्शन और मैटर्स रिलेटेड there to, यानी शादी। तो जब आप बोलते हो ना मैरिज, स्पेसिफिकली आपने क्या बोला, देखो स्पेसिफिकली आपने यहां पर डिनोट करा मैरिज को, लेकिन सब सेक्शन सेवन मैरिज की बात नहीं कर रहा। रिसेप्शन, सब सेक्शन सेवन रिसेप्शन की बात नहीं कर रहा, और मैटर्स रिलेटेड there to यानी शादी से रिलेटेड और रिसेप्शन से रिलेटेड, तो उसमें आएगी, उसमें आपके पास क्या आएगा आपका कैटरिंग, उसमें आपके पास आपका क्या आएगा डेकोरेशन, उसके अंदर आपके साथ में आपका क्या आएगा वीडियोग्राफी, प्री वेडिंग शूट। हाँ सर बात तो सही है, वो सब किसमें आएगा, मैटर्स रिलेटेड there to के अंदर। फिर कॉमा लगा के क्या लिखा, ऑफिशियल, सोशल, कल्चरल, रिलीजियस और बिजनेस फंक्शन। entertainment लिखा क्या, बोलो entertainment लिखा? The answer is no. Official में क्या हो जाएगा, आपकी जो मीटिंग्स वगैरह होती हैं, कॉर्पोरेट मीटिंग्स होती हैं। सोशल क्या हो जाएगा, होली, दिवाली, वो सब सोशल हो जाएगा। सोशल गैदरिंग होती है ना, जैसे न्यू ईयर इवनिंग हो गई, तो न्यू ईयर इवनिंग पे अपन एक सोशल गैदरिंग करते हैं, that is not celebration, that is social gathering. Okay sir. Cultural, अब वो सोशल कल्चरल एक ही हो गया। अब सोशल कल्चरल में आप क्या डिफरेंस करोगे बताओ? सोशल और कल्चरल में ऑलमोस्ट वो एक ही चीज हो गई, उसमें इतना ज्यादा बारीक फाइन लाइन डिफरेंस करोगे तो कुछ समझ में आएगा कि हाँ भैया ये सोशल है और ये कल्चरल है। रिलीजियस, अब रिलीजियस में वही नवरात्रि हो गई आपका। रिलीजियस में आप जो आप होली खेलते अलग हो और होली जलाते अलग हो। अगर आपने होली को थोड़ा बारीकी से देखा होगा तो होली का दहन होता है एक दिन पहले, और दूसरे दिन बोलते हैं धुलंडी। तो जो धुलंडी होती है ना वो सेलिब्रेशन है, वो सेलिब्रेशन है। लेकिन एक दिन पहले जो होली का दहन कर रहे हो, होली का दहन, वो रिलीजियस है, वो रिलीजियस है। आई होप आपको बात समझ में आ रही होगी। जो खेल रहे हो धुलंडी वाले दिन, रंग लगा रहे हो लोगों को, उसको आप कल्चरल भी बोल सकते हो। अगर आप उसको सेलिब्रेशन नहीं बोलोगे तो कल्चरल बोलोगे। क्या बोलोगे? कल्चरल। Okay sir. और बिजनेस फंक्शन, अब बिजनेस फंक्शन क्या हो गया वो मैंने आपको बताया, एनुअल फंक्शन। तो श्री सीमेंट कंपनी जो एनुअल फंक्शन कराती है, और एनुअल फंक्शन में जो Arijit Singh आता है, और Arijit Singh आता है तो बाकी सब जने भी आते हैं वहां पर, फिर वो फिर वहां पर डेफिनेटली डेकोरेशन भी करना पड़ेगा, वो सब लाइट वाइट लगानी पड़ेगी, वो वीडियो शूटिंग वगैरह सब करवानी पड़ेगी वहां पर। तो business function, annual function cover होगा, वो कहां पर कवर होगा? अब अगर श्री सीमेंट, हालांकि श्री सीमेंट का खुद का बहुत बड़ा कंपाउंड है, बहुत बड़ा ग्राउंड है, तो उनको अलग से किसी से लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर कोई कंपनी ऐसी है जिसको एनुअल फंक्शन करवाना है और उसको किसी दूसरी immovable property को अकोमोडेशन पे लेना है for organising such business function, तो वहां पर ट्वेल्व थ्री सी लगेगा। श्री सीमेंट का तो खुद का है, लेकिन अगर ये श्री सीमेंट का खुद का नहीं होता, किसी और से लेना पड़ता, तो वो कहां पर कवर होता? ट्वेल्व थ्री सी में कवर होता। आई होप मेरी बात समझ में आ गई आपको। क्या यहां पर कहीं पर भी entertainment शब्द लिखा है क्या? Arijit Singh का कॉन्सर्ट ना तो कल्चरल है, ना सोशल है, ना रिलीजियस है, ना बिजनेस फंक्शन है और ना ऑफिशियल है। वापस से बोल रहा हूं, सोनू निगम, Arijit Singh, आतिफ असलम, इन सबके जो कॉन्सर्ट है ना मेरे दोस्त, वो क्या है? Entertainment, pure entertainment. और वो प्योर entertainment ना तो ऑफिशियल है, सोशल है, कल्चरल है, रिलीजियस है, बिजनेस फंक्शन। क्या वो ट्वेल्व थ्री सी में कवर हो रहा है? वो ट्वेल्व थ्री सी में कवर नहीं हो रहा, क्योंकि वहां पर मैं प्रॉपर्टी को ले रहा हूं, वहां पर मैं प्रॉपर्टी को ले रहा हूं entertainment करने के लिए। क्या करने के लिए? Entertainment करने के लिए। वेरी गुड। वहां पर मैं प्रॉपर्टी को ले रहा हूं entertainment करने के लिए, तो वो यहां पर कवर नहीं होगा। Are we clear with that? Yes sir, वो यहां पे कवर नहीं होगा। अब अब आओ ट्वेल्व सेवन पर। मैं कंपेयर किसके साथ में कर रहा था? मैं ट्वेल्व सेवन के साथ में कंपेयर कर रहा हूं। तो जब मैं ट्वेल्व सेवन के साथ में कंपेयर करने जाऊंगा ना, बात को ध्यान से सुनना, जब मैं ट्वेल्व सेवन के साथ में कंपेयर करने जाऊंगा ना, तो इधर देखो ट्वेल्व सेवन क्या बोल रहा है? ट्वेल्व सेवन बोल रहा है कि जो आप ऑर्गेनाइज कर रहे हो ट्वेल्व सेवन बी, अब ट्वेल्व सेवन बी को पढ़ो। अरे ट्वेल्व टू पे मत रुको, ट्वेल्व टू पे मत जाओ, पहले इधर देखो, ट्वेल्व टू पे जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। Twelve two same to same कहां दे रखा है? Twelve two same to same दे रखा है ट्वेल्व सेवन बी में। जो ट्वेल्व टू में बोला है ना वही आपको यहां मिल जाएगा। इधर देखो ट्वेल्व सेवन बी। अच्छा, Arijit Singh का कॉन्सेप्ट कवर कहां पर होगा पहले ये बताओ? ट्वेल्व सेवन ए में, अरे बोलो, Arijit Singh का जो कॉन्सर्ट है वो कहां पर कवर होगा? ट्वेल्व सेवन ए में कवर होगा, ऑर्गेनाइजेशन की सर्विस। अरे बोल दो ना, यही तो मैंने बताया था शादी में और उसमें ये डिफरेंस है। अब आओ ट्रांजेक्शन नंबर थ्री पर। तो ट्रांजेक्शन नंबर थ्री क्या था? ट्रांजेक्शन नंबर थ्री था जो किसके बीच में होगा? अब यहां पर पहले लिख तो दो सर कि कौन सा कहां कवर हो रहा है, ठीक है। तो ट्वेल्व वन, क्योंकि मैं यहां पर किसकी बात कर रहा हूं, Arijit Singh की बात कर रहा हूं, तो वो मैंने ट्वेल्व सेवन ए में कवर करा दिया। अब क्योंकि Arijit Singh का कॉन्सर्ट करने के लिए immovable property को लेना है, क्या immovable property को ले सकते हैं क्या Arijit Singh का कॉन्सर्ट करने के लिए? बताओ। अब मैं immovable property को ले रहा हूं लेकिन Arijit Singh का कॉन्सर्ट करवाने के लिए। अब बताओ कि वो कहां कवर होगा। अब मजा आने वाला है दोस्त। अब यहां पर, अब यहां पर तुम्हारे सारे के सारे रटे रटाए भ्रम दूर हो जाएंगे और यहां पर तुम शास्त्रार्थ कर सकते हो किसी भी दूसरे स्टूडेंट के साथ में बैठकर। कर दी ना गलती, यही तो बात थी, यही तो बात थी, यही तो बात थी। ट्वेल्व थ्री कैसे बोल रहे हो, ट्वेल्व थ्री सी कैसे बोल रहे हो? अब वो ट्वेल्व थ्री सी में नहीं आएगा। ट्वेल्व थ्री सी में रिलेटेड सर्विस है, लेकिन किससे रिलेटेड? शादी से रिलेटेड, बिजनेस फंक्शन से रिलेटेड। अब मैं अगर immovable property को रेंट पे ले भी रहा हूं तो वो immovable property को रेंट पे लेने का पर्पस क्या है? दिमाग के धागे खुल गए एकदम बढ़िया तरीके से। मुझे पता था ट्वेल्व थ्री सी आएगा, कोई बात नहीं, उसमें कोई गलती नहीं करी आपने, आपने सही बोला ट्वेल्व थ्री सी, वही आंसर आना चाहिए था। लेकिन अब रुक जाओ, वो आंसर नहीं है। वो आंसर इसलिए नहीं है क्योंकि ट्वेल्व थ्री सी में मुझे बताओ Arijit Singh का कॉन्सर्ट कवर ही नहीं हो रहा ना। तो अगर आपका मेन ट्रांजेक्शन, आपका मेन ट्रांजेक्शन जिसके कारण आप यहां बैठे हो, आप ये ऑर्गेनाइज कर रहे हो, अगर वो मेन ट्रांजेक्शन ही ट्वेल्व थ्री में कवर नहीं हुआ, that's the point. Twelve seven B. अभी क्रक्स करवाऊंगा, जब हम क्रक्स की टेबल बनाएंगे तो बड़ा मजा आएगा। लेकिन सोचो कि क्रक्स की टेबल बनाने के लिए हमने कितना टाइम लगा दिया। अब वो कवर होगा कहां पर? ट्वेल्व सेवन बी में। और अब सोचो कि अब जो भी मैं पीछे से लेकर आ रहा हूं, वीडियो वाला, डीजे वाला, डेकोरेशन वाला, कैटरिंग वाला, वो सब कहां कवर हो जाएंगे? अब वो सब कहां कवर हो जाएंगे बताओ, फटाफट बताओ। अब वो सब के सब कहां कवर हो जाएंगे? स्पॉन्सरशिप वाला, शादी के लिए स्पॉन्सरशिप नहीं लगती, शादी करने के लिए वीवो ओप्पो वालों से पैसे लेने पड़ते हैं क्या? बी किसका बी, किसका बी, अरे किसका बी? Arijit Singh के कॉन्सर्ट में जो कैटरिंग वाला आएगा, वीडियोग्राफी वाला आएगा, डेकोरेशन वाला आएगा, लाइट वाला आएगा, वेरी गुड, ये सब ट्वेल्व सेवन बी में कवर होंगे, ये सब ट्वेल्व सेवन बी में कवर होंगे। बट लॉ मेकर की ड्राफ्टिंग समझ में आई आपको? लॉ मेकर का इंटेंशन समझ में आया? यहां पर मेरा पर्पस था लॉ मेकर का इंटेंशन समझाना।
यस और नो? लेकिन Arijit Singh के कॉन्सर्ट में वीवो ओप्पो हो सकता है, Arijit Singh के कॉन्सर्ट में वीवो ओप्पो हो सकता है, इसलिए स्पेसिफिकली ट्वेल्व सेवन बी के अंदर उन्होंने स्पॉन्सरशिप को डाला। बहुत डीप लिखा है, वेरी गुड वेरी गुड। और अब सोच कि क्यों इन्होंने B to B B to C वहां नहीं करा, यहां करा, क्योंकि मैरिज पर्सनल पर्पज है, शादी का ITC लेगा क्या कोई? अब मैं इसको लिंक कर रहा हूं ITC के साथ, अब मैं इसको लिंक कर रहा हूं Input Tax Credit के साथ। अब बताओ, अब समझ में आई बात? हाँ, अब समझ में आई बात। तो अब दो मिनट के लिए वापस पीछे आ जाओ, दो मिनट के लिए वापस पीछे आ जाओ और आप ये सोचो कि वहां जो हम बात कर रहे थे कि आप दिल्ली ऑडिट करने जाओगे, याद है जो क्लास की शुरुआत करी थी अपन ने, क्लास की शुरुआत करी थी और अपन ने कहा था कि आप जो दिल्ली ऑडिट करने जाओगे, ये रहा, ये रहा, आपने कहा था कि दिल्ली क्या करने जाएंगे, ऑडिट करने जाएंगे। तो दिल्ली अगर आप ऑडिट करने जा रहे हो और वो क्या कहां कवर होगा? अब अब बताओ वो ट्वेल्व थ्री में कवर होगा कि ट्वेल्व सेवन में कवर होगा? वो कहां कवर होगा, ट्वेल्व थ्री में कि ट्वेल्व सेवन में? अब पता लगेगा कि आपने कितना सीखा और कितना नहीं सीखा। ट्वेल्व थ्री में कवर होगा या ट्वेल्व सेवन में कवर होगा, बताओ। अभी समझ में आ जाएगा दो मिनट में कि आपको बात समझ में आई कि बात समझ में नहीं आई। अब यहां कंफ्यूज मत हो जाना कि क्रेडिट दिलाना है तो ट्वेल्व सेवन में ले लोगे, नहीं, अकोमोडेशन तो अभी भी ट्वेल्व थ्री बी में ही कवर होगा, वो अभी भी ट्वेल्व थ्री बी में ही कवर होगा। मेरे को क्लॉज भी लिखा करो, आप मेरे स्टूडेंट हो, आप क्लॉज भी लिखोगे ट्वेल्व थ्री बी, क्योंकि जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही अच्छे से अपन को याद रहेगा। अब सोचो कि शादी का ऑर्गेनाइजेशन कहां डाल दिया, शादी का ऑर्गेनाइजेशन ट्वेल्व थ्री सी में डाल दिया, तो अब इससे होगा क्या? अब सोचो कि अगर मैं अपनी शादी करवा रहा हूं, किसी की शादी, फॉर एग्जांपल मेरी शादी है, कहां पर है, वही जोधपुर वाली बात। अब GST बाय एमएम का शादी से कोई लेना देना है क्या? बताओ फटाफट बताओ, GST बाय एमएम का शादी से कोई लेना देना है? The answer is no. शादी पर्सनल है, GST by MM proprietorship firm है, वो अलग है। तो शादी क्योंकि मैं पर्सनल कर रहा हूं, तो अगर मैं स्टेट के बाहर भी करता हूं, फॉर एग्जांपल मैं कहां जाता हूं, मैं चला जाता हूं यार, कहीं भी चले जाओ ना यार, साउथ में जाके शादी कर ली आपने कहीं अच्छी जगह पर, या आपने कहीं ऊपर साइड नॉर्थ साइड में कहीं ठंडी ठंडी जगह पे जाके पहाड़ों में शादी कर ली, कहीं भी शादी करो, राजस्थान के बाहर करो। मैं क्यों राजस्थान के बाहर निकाल रहा हूं, उसके पीछे रीजन है। राजस्थान के बाहर निकालने से क्या होगा बताओ? राजस्थान के बाहर निकलने से जो मेरे को पीछे से लगकर आएगा, बोलो क्या टैक्स लगकर आएगा, उसका ITC कौन सा वाला होगा? दूसरा वाला, क्योंकि वो immovable property की लोकेशन बनेगी ट्वेल्व थ्री सी में। ट्वेल्व थ्री सी में वो immovable property की सर्विस बनेगी, करेक्ट। तो मुझे उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा, तो मुझे चाहिए भी नहीं।
मैं राजस्थान से बाहर इसलिए निकाल रहा हूं क्योंकि जहां निकालूंगा बाहर वहीं पर वो immovable property की लोकेशन बनेगी। immovable property की लोकेशन बनेगी तो क्या मुझे क्रेडिट मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो वो वैसे भी नहीं मिलना था, मैं ये बोल रहा हूं, क्योंकि सिक्सटीन वन में लिखा है बिजनेस पर्पस, शादी जो हो रही है वो बिजनेस पर्पस के लिए हो ही नहीं रही है। तो अगर मैं कोई जगह रेंट पे लेता भी हूं शादी करने के लिए तो उसका क्रेडिट वैसे भी ब्लॉक्ड है, उसका क्रेडिट वैसे भी ब्लॉक्ड है। तो इसलिए ट्वेल्व थ्री का वो वाला क्रेडिट मुझे परेशान नहीं करेगा, लेकिन ट्वेल्व थ्री का होटल वाला क्रेडिट मुझे परेशान करेगा, जो मैं बिजनेस पर्पस के लिए ऑडिट करने जा रहा था, बिजनेस पर्पस के लिए ऑडिट करने जा रहा था। I hope मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। ये अपन ने क्या करा, क्रेडिट के साथ लिंक करके भी देख लिया। बोलो हाँ कि ना? हाँ। लेकिन आपको पता है, लेकिन आपको पता है ऑर्गेनाइजेशन में ये प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में इन्होंने क्या कर दिया, अब बताओ, अब जैसे आपने बोला ना यहां पर कि सर ये मेन ऑर्गेनाइजेशन अगर वहां कवर हो गया तो immovable property को जो आप रेंट पे ले रहे हो वो अब कहां चला जाएगा, वो अब ट्वेल्व सेवन बी में चला जाएगा, क्योंकि entertainment ट्वेल्व थ्री सी में कवर नहीं होता, तो वो ट्वेल्व सेवन बी में चला जाएगा। और जब वो ट्वेल्व सेवन बी में चला जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, B to B, B to C. अब क्या हो जाएगा, B to B, B to C, और जैसे ही वो बी टू बी हो जाएगा मुझे उसका क्रेडिट मिल जाएगा। तो Arijit Singh परफॉर्मेंस करने के लिए अगर ऑर्गेनाइजर को हायर कर रहा है और वो ऑर्गेनाइजर अगर immovable property रेंट पे ले रहा है तो क्या उसको उसका क्रेडिट मिल जाएगा? The answer is yes, the answer is yes, क्योंकि यहां साफ साफ लिखा हुआ है कि रजिस्टर्ड पर्सन अगर है तो location of such person, location of such person ही क्या बन जाएगी, place of supply बन जाएगी। ये पर्पज है entertainment को ट्वेल्व थ्री सी में नहीं डालना और ट्वेल्व सेवन ए में डालना, क्योंकि यहां पर ऑर्गेनाइजेशन है, immovable property को रेंट पे नहीं ले रहा मैं। मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ सर। और देखो उन्होंने क्या करा, ऑर्गेनाइजेशन के लिए अगर कोई सर्विस एंसिलरी टू ऑर्गेनाइजेशन, तो जो मैं immovable property को रेंट पे ले रहा हूं वो immovable property को रेंट पे क्यों ले रहा हूं? Because it is ancillary to the organisation of the function, it is ancillary to the organisation of the function. वो एंसिलरी है, ये एंसिलरी शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पर। देखो इधर एंसिलरी टू ऑर्गेनाइजेशन, इस शब्द पे फोकस रखना। ग्रीन कलर कर देता हूं मैं यहां पर, ग्रीन कलर कर देता हूं और बात को समझना क्या लिखा है, एंसिलरी टू ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन कहां हो रहा है, ऑर्गेनाइजेशन की सर्विस कहां दे रहा हूं, ऑर्गेनाइजेशन की सर्विस दे रहा हूं मैं ट्वेल्व सेवन ए में। किसको? टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी को, Arijit Singh को। और अब क्योंकि मुझे ये ऑर्गेनाइजेशन करना है तो इस ऑर्गेनाइजेशन करने के लिए मुझे पीछे से सर्विसेज भी लेनी पड़ेगी, तो वो पीछे से जो सर्विसेज मैं लूंगा वो कहां कवर हो जाएगी, ट्वेल्व सेवन बी में कवर हो जाएगी, एंसिलरी टू ऑर्गेनाइजेशन। यानी अब जितने भी लोग मुझे सर्विस दे रहे हैं वो क्यों दे रहे हैं, क्योंकि मैं ये ऑर्गेनाइज कर सकूं Arijit Singh के लिए। तो अब ये immovable property रेंट पे लेना ट्वेल्व थ्री सी का मुद्दा नहीं रहा, अब ये ट्वेल्व सेवन बी का मुद्दा हो गया।
Of any of any of the events और services referred to in clause A और असाइनिंग ऑफ स्पॉन्सरशिप, वहां हो जाएगा बी टू बी। तो अब दो मिनट के लिए सोचो, दो मिनट के लिए सोचो कि इवेंट कहां पर है। अब यहां पर हम स्टेट वाइज एग्जांपल बना लेते हैं। इवेंट कहां पर है? इवेंट है फॉर एग्जांपल कहां पर, बोलो फटाफट से बोलो। इवेंट है, इवेंट है, इवेंट है उड़ीसा में। इवेंट कहां पर है सर? इवेंट है उड़ीसा में। और टैलेंट मैनेजमेंट कहां पर रजिस्टर्ड है? टैलेंट मैनेजमेंट रजिस्टर्ड है मुंबई में, यानी महाराष्ट्र में। और ऑर्गेनाइजर कहां पर है? अब जरूरी नहीं है कि ऑर्गेनाइजर उड़ीसा का ही हो। यहां पर मैं दो मिनट के लिए ऑर्गेनाइजर को बाहर निकालूंगा, स्टेट के बाहर निकालूंगा, उड़ीसा से बाहर निकालूंगा। दो मिनट के लिए मानते हैं कि ऑर्गेनाइजर राजस्थान का है। तो अब देखो तीनों अलग अलग स्टेट के हो गए, तीनों अलग अलग स्टेट के हो गए। तो जब पहला एग्जाम्पल लगेगा ट्वेल्व सेवन ए, तो ट्वेल्व सेवन ए हो चाहे ट्वेल्व सेवन बी हो, दोनों के केस में B to B, B to C का कॉन्सेप्ट लगेगा। तो बात क्लियर हो जाती है कि यहां पर जो ऑर्गेनाइजर देगा सर्विस किसको? महाराष्ट्र को, यानी राजस्थान में क्या हुआ 271, 271 कहां हुआ? राजस्थान। 271 कहां हुआ? राजस्थान। और place of supply कहां चली गई? Twelve seven A, twelve seven A Maharashtra, B to B, B to B, क्योंकि दोनों रजिस्टर्ड हैं। ये ऑर्गेनाइजर भी रजिस्टर्ड पर्सन है और ये टैलेंट मैनेजमेंट भी रजिस्टर्ड पर्सन है, दोनों रजिस्टर्ड पर्सन है। तो सर्विस की लोकेशन कहां चली गई? महाराष्ट्र। तो क्या लग जाएगा? IGST. क्या लग जाएगा? IGST. Credit मिल जाएगा, मिल जाएगा, मिल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब ये ऑर्गेनाइजर, अब ये ऑर्गेनाइजर उड़ीसा के अंदर, ये है कहां का? राजस्थान का। ये पीछे से सर्विस लेगा किसकी? ये ऑर्गेनाइजर पीछे से सर्विस लेगा, बोलो किसकी? सर रेंटिंग की, क्योंकि कॉन्सर्ट करवाना है तो रेंटिंग की सर्विस लेगा। अब रेंटिंग दिमाग में आती क्या आता है? ट्वेल्व थ्री सी, लेकिन ट्वेल्व थ्री सी में एंटरटेनमेंट कवर नहीं है, और मैं तो एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए क्या कर रहा हूं? मैं तो एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए रेंटिंग कर रहा हूं, अकोमोडेशन कर रहा हूं, और वो ट्वेल्व थ्री सी में कवर नहीं होता, तो वो कहां कवर होगा? अब ट्वेल्व सेवन बी में। अब ये कवर होगा आपके पास ट्वेल्व सेवन बी में। कोई शक, कोई सवाल नहीं सर। अब ये ट्वेल्व सेवन बी में कवर होगा तो अगेन क्या हो जाएगा? B to B, again B to B. क्यों? क्योंकि रेंटिंग देने वाला भी रजिस्टर्ड पर्सन है, क्योंकि ये तो रोजाना रेंटिंग पे देता होगा। आज अरिजीत आ रहा है, कल सोनू निगम आएगा, परसों अनु मलिक आएगा, फिर आतिफ असलम आएगा, तो इनका तो काम ही है ये रेंटिंग पे देने का, तो ये भी रजिस्टर्ड पर्सन है। तो फिर से ऑर्गेनाइजर भी रजिस्टर्ड पर्सन है, रेंटिंग देने वाला भी रजिस्टर्ड पर्सन, तो ये बी टू बी हो जाएगा फिर से। और बी टू बी होने से place of supply क्या हो जाएगी? राजस्थान। अब इस सिचुएशन में place of supply क्या हो जाएगी? बोलो राजस्थान। फिर से क्या लगेगा? IGST. फिर से IGST लगेगा। क्रेडिट किसको मिल जाएगा? ऑर्गेनाइजर को। ऑर्गेनाइजर को क्रेडिट मिल जाएगा।
अरे बोलो हाँ क्या ना। और ये क्रेडिट अदरवाइज ब्लॉक भी नहीं था, ये क्रेडिट अदरवाइज ब्लॉक भी नहीं था। अब अगर मैं यहां पर क्रक्स बनाऊं, ये तो समझ में आ गया, सारा कहानी समझ में आ गई। अब यहां पर अगर आपको एक लेवल और ऊपर जाना है तो मैं एक लेवल और ऊपर लेके जा सकता हूं आपको। आप यहां पर यह देख लो कि अब तीसरे ट्रांजेक्शन में ऑर्गेनाइजर एंड एंसिलरी सर्विस वाले आएंगे, एंसिलरी सर्विस प्रोवाइडर एएसपी, वही वीडियो वाला, डीजे वाला, डेकोरेशन वाला, आपका कैमरे वाला, वो सब आएगा। तो इन सब का भी क्या हुआ, अब ये सब भी एंसिलरी सर्विसेज हो गई।